ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं और ये जो ढेर लगा हुआ है, ये आपके घर में छोटे-छोटे डिब्बों में मिलता है। जीरा कहते हैं इसको, तड़का लगता है। कोई भी सब्जी बनानी हो या कुछ भी बनाना हो तो ये जीरा सबसे पहले काम में आता है। जीरे और मिर्च के साथ तड़का लगाया जाता है, तो ये वही जीरा है। उत्तर प्रदेश या बिहार में आप जाएंगे तो इस तरह से आपको भूसा रखा मिलेगा। जो भूसा होता है गेहूं का जो बचता है उस, और उससे उधर भी देखिए, उधर भी आप दिखा रहे हैं, उधर भी जीरा है। तो ये पूरा ढेर रखा हुआ है। तो जैसे आपके पुआल काट के रखी जाती है, वैसे यहाँ जीरा रखा हुआ है। तो हम और Amitesh जो है Lallantop की चुनावी यात्रा करते करते ऊंझा में आए, मेहसाणा ज़िले का ऊंझा, जहाँ पे सबसे बड़ी एपीएमसी मंडी है। और यहाँ पे जीरा, सौंफ, तिल, इन सब चीज़ों की बिक्री और ख़रीदारी होती है। तो ये पूरा आप मंडी देख रहे हैं, आज रविवार का दिन है और मंडी भी बंद है, लेकिन किसान यहाँ पे जो है मंडी में अपना सामान लेकर बेचने आते हैं। चूँकि आज मंडी बंद है तो किसान नहीं आए हुए, लेकिन यहाँ हमको कुछ मजदूर मिल गए जो अभी तौल का, घटतौली का काम कर रहे हैं।
हाँ, तोल चालू नहीं, तोल चालू है जीरा का, वैसे जीरा का तोल चालू है।
तौल चालू है तो ये अच्छा, क्या हरा जीरा का?
हाँ, नहीं हराजी मतलब यहाँ ऑक्शन होता है उसको हराजी कहते हैं।
अच्छा, अराजी ऑक्शन का काम बंद है।
हाँ, मतलब आज बंद रहेगा।
तो ये जीरा कहाँ से आया है?
ये राजस्थान से आया सर।
राजस्थान से।
हाँ, राजस्थान से आया है।
कहाँ कहाँ से माल आता है?
ये राजस्थान में समझ लो बाड़मेर से आता है, जैसलमेर से आता है, नागौर से आता है, नोखा से आता है, पाली से आता है, मतलब वहाँ से आते हैं, सिरोही से आता है।
अच्छा, तो ये सब लोग, आप लोग सब लोग यही काम करते हो यहाँ?
जी। ऐसा है, सुबह किसान की गाड़ी आती है, खेडूत, उसको खेडूत बोलते हैं, उसकी गाड़ी आती है, उस गाड़ी को अनलोडिंग करते हैं।
हाँ।
वैसे गाड़ी आती है, ऊपर से डायरेक्ट बोरी खाली करते हैं, ढेर बनाते हैं।
अच्छा,
ढेर बना के उसमें जो माल होता है उसमें कटिंग करते हैं, मतलब अलग उसका खाप देते हैं, उसको खाप बोलते हैं हम पावड़े से।
अच्छा,
फिर उसमें एपीएमसी की तरफ से आते हैं, ऑक्शन होता है उसमें, जो भाव उसको अगर खेडूत को सही लगेगा कि मेरा भाव सही आया है तो वो ढेर बेच देगा, नहीं तो आना था वो पेरडिंग रखवा देगा यहाँ, तो उसका कल भी बिक्री हो जाएगा, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये ढेर पड़ा इसमें पचास पच्चीस ग्राम ऐसे इधर का उधर नहीं होगा, क्यों एपीएमसी की हर जगह कैमरे और इनकी व्यवस्था भी ऐसी है, क्यों ये मंडी में इतनी संतोषजनक रहते हैं, किसान आते हैं तो उस पेमेंट है, तोल है वगैरह, उसमें कोई तकलीफ इनको नहीं है।
अच्छा,
इतना बिल्कुल संतोष। आदमी किसान ने ढेर कर दिया, वो कहीं घूमेगा तो उसको जो सौ किलो लाया है तो उसको सौ किलो ही वापस मिलेगा वेट। इतना हमारा वेट चलता है यहाँ Unjha Mandi का, बहुत अच्छा।
अच्छा, ये बताइए, अभी तो जैसे इसमें ये जो हमारे घर में जीरा आता है वो एकदम फाइन होता है, इसमें अभी थोड़ा सा ये
जी जी जी, मतलब इसमें साहब ऐसा है, क्लीनिंग मशीनें होती हैं।
अच्छा,
यहाँ से अब सेठ ये जैसे खरीदेंगे व्यापारी, उन सब की क्लीनिंग मशीनें लगी हुई हैं, उस मशीन से ये टोटल चला जाएगा। ये डांखली जो कचरा दिखता है ना, ये सब क्लीनिंग मशीन में से निकल जाएगा सर।
अच्छा, फिर सिर्फ ये बचेगा जीरा।
फिर फिर, फिर ओनली फॉर जीरा ही बचेगा।
मतलब वो तैयार माल को उसको कहते हैं, ये कच्चा है, मतलब कच्चा बोलते हैं इसको। खेडूत डायरेक्ट खेती बाड़ी से ही डायरेक्ट आया है, खेत में से भर के।
अच्छा, तो ये आप लोग सब लोग यहाँ पे,
हम हम ऐसे हैं, लोडिंग अनलोडिंग करते हैं और तोल भी करते हैं, तोल निकालते हैं सर।
आप कहाँ से हो?
फतेहपुर यूपी।
फतेहपुर यूपी से हो।
हाँ।
और आप?
दोनों भाई भाई हैं।
अच्छा, सब लोग उधर से।
सभी सभी। हम्म, यूपी।
तो यूपी और राजस्थान के लोग यहाँ ज़्यादा हैं।
ज़्यादा
हाँ।
यूपी और राजस्थान के लोग।
जी सर।
बिल्कुल बिल्कुल ज़्यादा
आप लोग भी यही काम करते हो?
यही काम करते हैं।
क्या करते हैं, कैसे?
नहीं
हम तो पल हम तो बोरी उठाते हैं, लोडिंग करते हैं गाड़ी।
लोडिंग गाड़ी पर
लोडिंग करते हैं। कितना पैसा मिलता है आप लोगों को?
पैसा जैसे काम करेगा वैसे पैसा मिलेगा।
अलग अलग भाव है। चार रुपये बोरी का है, पाँच रुपया है, चार रुपये जीरा की बोरी का चार रुपया है, और इस सब गोल की बोरी वजन वाली बोरी है उसका पाँच रुपया है।
अलग अलग भाव।
और अनलोडिंग भी, लोड भी ये करते हैं और अनलोडिंग भी ये करते हैं, फैक्ट्री के साथ जाते हैं।
लोडिंग अनलोडिंग का अलग अलग पैसा मिलता है?
अलग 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 रेट है, अलग रेट
अलग अलग मिलता है।
अलग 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 अलग।
है, अलग है, अलग अलग अलग।
अलग मिलता है।
क्या रेट है?
वही अगर
किसका? जैसे जीरा है, बरियाली है, इसका चार भराई चार उतराई।
उतराई
और जैसे थड़ी लगाते हैं तो चार उसका, तो एक बोरी का बारह रुपये हो।
हाँ बारह रुपये हो जाता तो
ये अपना काम है।
जितनी बोरी आपने, कितनी बोरी उतार लेते हैं?
वो तो काम के हिसाब से जितना हमारे जैसे आप ही सेठ हो, आपके पास जैसे काम आएगा वैसे हमें काम दोगे, तो जितना आएगा वो करेंगे।
मतलब
तो ये अलग अलग दुकानें हैं लोगों की,
अलग अलग हर
अलग अलग।
सबकी।
दुकान अलग अलग है, अलग अलग हर दुकान अलग अलग है। ये वैसे लगा हुआ शाह क्रांतिलाल है ना, इनका यही दुकान है। इनकी जो भी गाड़ी आएगी इनकी यहीं ढेर होगा, यहीं ढेर होगा। और इसका मजदूर अगर मैं करता हूँ तो मैं ही मजदूरी करूंगा, इसका दूसरा नहीं करेगा।
अच्छा, हर दुकान के मजदूर फिक्स हैं।
हाँ हाँ फिक्स है फिक्स है।
हाँ फिक्स है, दीपावली से दीपावली फिक्स रहते हैं हम। अब अपने दीपावली निकली है, इस पे जो अगर इस पे मैं करता था पहले, अब मेरे को वहाँ जाना है तो वहाँ मैंने भाव ताव तय कर लिया है, अब वहीं रहूँगा दीपावली तक, मैं वहीं रहूँगा दीपावली के बाद में।
अच्छा, बदल नहीं सकते आप?
मतलब बदलने क्यों, मतलब हमारे कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो बदले क्यों, हम बंदे में रहते हैं, उसमें भाव डिक्लेयर होता है, हमारा लिखी पड़ा होता है उसमें।
अच्छा, आप जरा थोड़ा सा हमको आप लोग ये प्रोसेस समझाइए कि मान लीजिए जैसे हमारे साथ Amitesh हैं, ये जीरा की खेती करते हैं, ठीक है, इन्होंने खेत में जीरा उगाया, अपना काटा उटा और उसको सुखा करके बोरी में लादा और ट्रैक्टर से मंडी में ले आए, फिर उसके आगे क्या प्रोसेस होगा?
जी है जी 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 बिल्कुल बिल्कुल ठीक है सर। मंडी में आया गाड़ी आपकी, आप वेट करो या ना करो, आपका यहाँ डायरेक्ट ढेर होगा, गाड़ी आएगी। कैसे आएगी? आपके गांव का अगर किसान है ना, आपकी यहाँ दुकान है तो आप उसको पहचानते होंगे, तो आप आपकी दुक, आपकी दुकान पे लाएगा, तो आप उसको ढेर करवाओगे, उसको साफ सुथरा मतलब झाड़ू से साफ करवाओगे, करवा के फिर ऑक्शन में आएगा, उसको बेच दोगे। अगर किसान संतोषी नहीं है, आज का भाव अपना समझ लो चार हज़ार रहा और किसान को लग रहा है मेरा तो यार इतना खर्चा लग गया है, उसमें मेरे को नहीं पहुंचा तो मेरा पैरडिंग रहने दो, तो वो पैरडिंग रहेगा, दूसरे दिन ऑक्शन करा सकता है। अगर वही ऑक्शन दूसरे दिन वही भाव आया तो अंदर दुकान वाला बैठा भर के, मतलब भराई करके अंदर थड़ी मार देगा, जब मतलब अंदर अंदर स्टॉक कर देगा, स्टॉक में डाल देगा, स्टॉक में डाल देगा।
खड़ी मार देगा मतलब?
और उसको ऐसा होगा, उस खेडूत का अगर लाख रुपए का जीरा है, उसको यहाँ मार्केटिंग का सिस्टम है, सेट कमीशन एजेंट, मतलब दुकान वाले डेढ़ परसेंट कमीशन लेते हैं उनमें, तो वो क्या अंदर रखवा देगा। लाख का है तो उसको अस्सी हजार रुपये दे दिया जाएगा खेडूत को, और बाकी उसका जीरा पड़ा है, जब वो चाहेगा जब वो माल बेच सकता आके।
फिर पैसा मिलेगा उसको?
नहीं, उसको अस्सी परसेंट तो पहले मिल जाता है, क्यों लाख का है उसमें
हाँ,
उसको चाहिए तो
अस्सी परसेंट लेके जाएगा, अस्सी परसेंट लेके जाएगा, बाकी का हिसाब उसका यहीं रहेगा, बीस परसेंट रुका उसका
बीस परसेंट रुपए। जैसे ये जीरा आया, ये किसी किसान का है, तो आप लोग यहाँ पे अभी क्या कर रहे हैं ये?
किसान का है। हम सर हमारे ये खरीदारी की हुई है हमारी, तो ये माल था आगे वाले दुकान का, हमने खरीदारी की है।
ठीक है, हाँ हाँ,
अब सामने वाला मजदूर ये है, ये बोरी पलटाएगा, हम बोरी को कांटे पे वेट करके और खड़ी करके हमारी गाड़ी लोड करेंगे।
हाँ, तो ये कितना कितना है?
ये सर पचपन किलो का भर्ती फिक्स रहता है जीरे में, और इस सब का रहता है, हाथ डालो, इस सब का पिचहत्तर किलो का रहता है, मतलब वजन वाली बोरी जैसे तिल है उसका पिचहत्तर और इसका पचपन फिक्स रहता है,
अच्छा
फिक्स है सर इसमें। हाँ, मंडी का सिस्टम है पचपन किलो।
पचपन किलो की भर्ती का मंडी का सिस्टम है।
अच्छा, एक बोरी में पचपन किलो जीरा।
हाँ, पचपन किलो जीरा,
हाँ पचपन किलो से एक किलो आधा अधिक नहीं रहेगा। ये मंडी का वज़न है।
मतलब इसमें पहले बारदान का वजन भी निकला हुआ है, देख लो ये बारदान कितना है, खाली ग्यारह सौ साठ बारदान का वजन सर, बारदान का वजन है, उसके अलावा पचपन किलो है, ताकि किसान को सामने बता सके भाई इतना हमारा खाली बारदान है, उसका ये वेट है, देख ले।
हाँ हाँ, बारदाना मतलब बोरा,
बारदान पहले रखते हैं ऊपर, फिर कोई सिस्टम नहीं, कोई सिस्टम नहीं, कर ही नहीं सकता कोई यहाँ, ऐसा सिस्टम ही नहीं ऊंझा में, ये तो छोड़ दो आप।
मतलब कोई चीटिंग वाला सिस्टम नहीं।
और वैसे Unjha Mandi भी बहुत बढ़िया, साफ सुथरी, बहुत अच्छी है व्यवस्था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, ये तो दिख रहा है काफ़ी साफ सुथरा है। जैसे अपने यहाँ बहुत सारी मंडियों में देखते हैं किसान परेशान होते हैं, उनका घट तौली हो गई, कम तौला गया, ऐसा कुछ
नहीं वो नहीं है सर हमारा, सर हमारे यहाँ, हमारे यहाँ हजारों लोग
नहीं ऐसा नहीं होता यहाँ यहाँ पे नहीं होता।
हाँ,
इस मार्केट में रहते हैं। बाथरूम बना हुआ कम से कम सौ यहाँ बना हुआ बाथरूम स्नान करने के लिए, और पीछे भी बना हुआ है, और सुबह कम से कम हजार लोग आते हैं यहाँ, बाहर के रहते हैं वो भी आते हैं, तो भी फ्री, कोई शुल्क नहीं। और इतना भी साफ सुथरा, इतना अपन घर नहीं साफ सुथरा रखते, इतना वासनालय साफ रखते ही है, बिल्कुल इतना साफ।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जोशी कालू भाई।
तो आप यहीं के हैं रहने वाले?
और ना हम बनासकांठा वावथराज से, मैं मैं मेहता जी में हूँ यहाँ पे मंडी में।
बनासकांठा, Gujarat. अच्छा, मेहता जी कोई दुकान है?
हम्म, नहीं नहीं दुकान पे मैं जॉब कर रहा
मतलब मेहता जी नौकरी करते हैं,
नौकरी करते हैं नौकरी करते हैं।
हूँ, जॉब करता हूँ। हम्म।
तो ये बताइए कि आपके यहाँ जैसे आपके यहाँ कोई जीरा बेचने आया, तो ये जीरा जो है ये क्या भाव बिकेगा ये वाला?
ये वाला तो मार्केट का वो वायदा खुलेगा उसके हिसाब से होगा ना, रोज का रोज भाव अलग होता है।
रोज का रोज अलग। बढ़िया दाना है, तैयार माल है, कचरा वाला दाना है, डंखल वाला दाना है, सबका अलग अलग भाव होता है। अभी तेजी की लाइन चल रही है।
महंगा बिक रहा है अभी।
हम्म, अभी चार हजार, बयालीस सौ, अड़तालीस सौ, पूरा तैयार माल का अड़तालीस सौ, सुड़तालीस सौ रेट है। हम्म,
पाँच हजार बीस
बीस किलो,
बीस किलो का
किलो।
बीस किलो, पाँच किलो, बीस किलो का।
ढाई सौ रुपये किलो, केजी का ढाई सौ रुपये।
और बाजार में तो ये मैं देख रहा था रात तो अठारह सौ रुपये किलो जीरा बिकता है।
वो अब सर जैसी बेचे अलग अलग मार्केटिंग है। बाकी यहाँ तो समझ लो ढाई सौ, ढाई सौ रुपये किलो, दो सौ, दो सौ अस्सी भी है।
हाँ,
पर के जी अठारह सौ जीरा कहाँ पे?
ना, ना, इतना महंगा
होता ही नहीं, अठारह सौ,
जैसे ऑनलाइन मर्चेंट पे मैं देख रहा था तो ये अस्सी, एक सौ अस्सी रुपये का सौ ग्राम, तो अठारह सौ किलो हुआ ना।
अठारह सौ नहीं होगा तो, तो हो गया,
ये तो छह
तो, तो झूठ
मतलब वो नहीं, वो गलत है भाई।
गुना हो गया।
इतना नहीं है, वो झूठ बात।
कोई लेता होगा, ऐसा कोई भाव नहीं है। यहाँ ज्यादा से ज्यादा साफ सुथरा करोगे दो सौ अस्सी, तीन सौ से ज्यादा नहीं पड़ेगा उसको।
बस
बस ये रेट है उनकी, तीन सौ लास्ट है, तीन सौ तो लास्ट होता है।
तीन सौ से लास्ट, तीन सौ रुपये से लास्ट।
ये कच्चा माल क्या कैसे बताइए जरा, कैसे कच्चा है?
इसको कच्चा बोलते हैं। खेडूत का आया ये सब डंखल है, ऐसा माल तो आगे फॉरवर्ड नहीं होगा, ठीक है, आगे नहीं जाएगा कंटेनर में, तो इस माल को पक्का वाला बोलते हैं हम, पक्का वाला। हम कच्चा वाला है कमीशन एजेंट, उसको पक्का वाला ये भाई बोला वो माल ले जाएगा, फैक्ट्री में डालेगा, उसको तैयार होगा, पैकिंग होगा, कंटेनर भरेगा, फिर होगा सप्लाई।
तो सफाई उफाई कहाँ होती है?
फैक्ट्री में होती है, फैक्ट्रियाँ हैं यहाँ पे, ऊंझा में फैक्ट्री लगी हुई है पचास साठ सत्तर।
मशीन है बाहर, हाईवे पे फैक्ट्रियाँ लगी हुई है
अच्छा, तो यहाँ क- कच्चा माल आप लोग खरीद लेते हो। इस तरह से इतना जीरा मैंने कभी अपने आँख के सामने नहीं देखा था, ये पहली बार
सर। यहाँ रोज कम से कम
अरे आज तो कम है,
दस
दस, दस पंद्रह
आज
हजार बोला
हजार बोरी की बिक्री है रोज अ- अभी, और सीजन में तो पचास हजार लाख बोरी की रोज की, रोज की बिक्री
कम है। लाख, डेढ़ लाख, दो लाख,
पूरे
जीरा
दो लाख पूरे देश की सप्लाई यही
देश में यहाँ से आता है।
आता है पूरा देश में, पूरा देश से आता है,
करता, पूरे एशिया पूरे
ऊंझा से ही होता है, एशिया
ऊंझा से ही सप्लाई होता है,
वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड, अपने पूरे
खंड का वन नंबर का मार्केट,
रिकॉर्ड है।
विश्व में
एशिया खंड का वन नंबर का market Unjha APMC, agriculture products committee Unjha.
अच्छा
हम्म, पूरे दिन
पूरे, पूरे दुनिया की सप्लाई ये करता है जीरे की, जीरे और सौंफ की।
अच्छा,
जीरा है, इसबगोल है, वरियाली है, तल है, सब होता है।
तो जो
रायड़ा मस्टर्ड बोलता है ना इंग्लिश में, मस्टर्ड होता है, तल होता है, सौंफ है, वो सब ऊंझा में बढ़िया सब कुछ
सब कुछ आता है।
सगले हो जाता है मगर जीरा और सौंफ कहीं नहीं होता।
आता
सौंफ कहाँ है? सौंफ दिखाइए जरा।
सौंफ तो आओ आगे, आओ आगे दिखाते हैं।
आगे होगा।
आइए चलिए। तो ये जीरा हो गया, ये आप बता रहे हैं तीन सौ रुपये किलो यहाँ पे मंडी में मैक्स टू मैक्स बिकता है।
ना ना ना, पैकिंग आज के डेट पर ऐसा जैसे ढाई सौ रुपये के जी का।
हाँ, तो और बोरे का भी पैसा लेते होंगे म- मंडी वाले, या फिर वो बोरा अपना लेकर आते
हाँ। कौन? ना ना ना, वो तो अपना किसान खुद का बारदान लाता है,
किसान बारदान वापस ले जाता है।
वापस लाता है, वो, वो उसको मिलता है किसान को।
हैं? अच्छा, तो
हम्म।
जो माल खरीदते हैं खुद बोरा अपना लेके आते हैं यहाँ पे।
ये अच्छा, आप कहाँ से हैं?
हम हैं यूपी कौशाम्बी से।
कौशाम्बी से हैं।
हाँ जी।
मैं भी इलाहाबाद का हूँ, आपका पड़ोसी हूँ।
हाँ कोई बात, हाँ कोई बात नहीं है।
अच्छा, तो आप आप लोग यहाँ पे कितने लोग, कितने लोगों की संख्या में?
यहाँ तो बहुत है, कम से कम पंद्रह सौ दो हज़ार आदमी होगा।
यहाँ तो हमसे कम से कम पाँच छः सौ लोग हैं।
ये देख लो इतनी होता है हमारे
ये क्या दिखा रहे हैं आप?
ये मार्केट का पूरा दिन का,
मार्केट का रोज का रोज का रोज रोज के दिन का वो है।
अच्छा अभी चलिए थोड़ा सा उसमें चलेंगे तो ये अच्छा क्या रेट है?
ये कल का है बारह तारीख का, उसमें नीचे से ऊंचे तक रेट है।
हम्म,
दिखाओ एक मिनट, नीचे, हाँ
बोली लगती है।
हाँ बोली लगती है।
नीचे नीचा रेट है इकतालीस सौ, ऊंचा भाव है अड़तालीस सौ तीस रुपया जीरा का।
तो देखिए जैसे ये भी जीरा रखा हुआ है यहाँ पर भी।
ये बरियाली है।
जीरा है बरियाली का, बरियाली
बरियाली क्या होता है?
सौंफ जो अपनी तरफ सौंफ नहीं होती, इधर बरियाली गुजराती में बोलते हैं।
हाँ अच्छा,
सौंफ का ऊंचा भाव है पैंतीस,
हम्म, यो ये सौंफ है।
आ,
ये भी अभी सफाई होगी।
ये सफाई होगी अभी,
हाँ जब फैक्ट्री में जाएगी तो इसका इसका सब निकालेंगे लकड़ी।
फैक्ट्री में जाएगी, कट माल होगा सब।
ये जो इसमें है।
हाँ ये जो इसमें है जो लकड़ी है।
ये डंखल निकलेगा, मूछ निकलेगा।
हम्म,
जब म-, मशीन में जाएगी ना
हाँ
तो अपना ऐसा क्लिनिक माल निकलेगा, ये भी पीछे कुछ नहीं रहेगा, एक भी कचड़ा नहीं रहेगा।
अच्छा,
साफ एकदम साफ स्वच्छ माल
हम्म, सोल्टेक्स हो जाएगा।
तो इसका भी वही प्रोसेस है।
नहीं नहीं इसका
नहीं
नहीं इसका
इसका भाव इकतीस सौ पचास से पैंतीस सौ तक है,
नहीं, इसका भी
बीस किलो का।
पर डे का।
ये इकतीस सौ है बीस किलो और
बीस किलो का।
हाँ चार हज़ार बीस किलो का।
जीरा चार हजार है बीस किलो, बीस।
इकतीस सौ नीचा भाव है और ऊंचे से ऊंचा पाटिया पड़ता है ना वो पैंतीस सौ का है।
हम्म,
इकतीस सौ पचास से पैंतीस सौ जैसा माल,
हम्म,
जैसा माल
इकतीस सौ पैंतीस सौ बीच में रहता है जैसा माल इतना पैसा।
तो माल के ऊपर डिपेंड करता है।
हाँ नीचा माल का इकतीस सौ पचास रुपया और ऊंचा भाव हुआ है पैंतीस सौ रुपया।
माल माल के ऊपर।
कल बारह तारीख का है, आज तो संडे, आज तो आज का नहीं आएगा,
आ, आ तो ऐसे भी छुट्टी रहती।
हाँ तो बंदी है।
आज तो छुट्टी रहेगी मंडे, और मंडे को छुट्टी रहती है, चाहे चाहे त्यौहार पे भी छुट्टी रहती है।
अच्छा, तो संडे और मंडे छुट्टी रहती है,
हम्म
नहीं नहीं खाली संडे।
सिर्फ
संडे
संडे संडे
संडे।
ओनली फॉर संडे ही रहती है,
बाकी
संडे ही रहती।
मंडे से सैटरडे चालू है।
हरदम खुला रहता है।
जैसे
तो आप लोग रेस्ट करते हैं उस दिन, संडे के दिन?
नहीं काम आ तो काम करते नहीं तो छुट्टी तो आई है हमारी।
ना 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 ना, जैसे प-, प-, किसी का जैसे हमारा शनिवार का काम पड़ा है तो वो संडे का करेंगे, हमारा मैनेजर जब बोलेगा तभी।
उसके मन पे डिपेंड होता है।
हाँ,
और यहाँ पे और क्या बिकता है? जैसे सौंफ हो गया, जीरा, ये भी, ये भी ये कहाँ से आता है सब सारा माल?
तो सब यहीं से है।
ये Gujarat से आबू रोड से आती है बड़े शॉप तो बढ़िया के बढ़िया से बढ़िया आबू रोड वाली
ये Gujarat आबू रोड से बरियाली
हाँ
बढ़िया है जो आबू रोड से, राजस्थान।
उसका हाँ बढ़िया आबू रोड बढ़िया माल आता है। राजस्थान, Gujarat व थराद, बनासकांठा।
तो ये क्या लिखा हुआ है आपका जो सारा माल है?
अब पहले जीरा सौंफ है, इसबगुल है, इसबगुल और भूसी दवाई में दवाई में यूज करते हैं ना, भूसी बोलते हैं
ये सब गोल दिखाइए क्या है जरा ये। हाँ जानते,
जितनी दवा बनती है सब उसी से
वो, वो
ये सब गोल की भूसी जो होती है।
हाँ जितनी दवा
इसबगुल से ही बनती है भूसी।
कहाँ पे चलिए उसको भी दिखाइए, आइए जरा उसको भी दिखाइए, उसका क्या सिस्टम है थोड़ा उसको भी समझाइए।
बनती है जितनी दवा बनती है सब उसी से बनती है।
तो ये आप लोग यहाँ पे, अच्छा ये
सिस्टम ऐसे ही है, पूरा सिस्टम ऐसे ही जैसे भाई बता रहा, खाली वो ये है कि जैसे बरियाली आपको दिखाए, जीरा दिखाए, वैसे ही सब ये तल है।
हाँ, अच्छा तिल है,
हाँ, जो अपने तरफ से चलो।
चलो देखो ढेर
ढेर में दिखाते हैं।
हम्म।
आज क्योंकि संडे इसलिए ढेर नहीं हुआ, लेकिन पूरा पूरा ढेर का भरा हुआ होता है। सीजन में सत्तर हजार बोरी आती है जीरा।
सत्तर हजार।
हाँ, सत्तर हजार सीजन होता है, मार्च अप्रैल में आता है।
क्या सीजन होता है तिल का? अच्छा
वो खेडूत निकलते हैं तब बेचते हैं ना। सत्तर सत्तर हजार, एक बार तो एक लाख बोला था आवक जीरा की, पूरा एक लाख बोरी
अच्छा, तो ये सारा सबकी, तो यहाँ मेन जीरा और गेहूं, गेहूं दाल वाला यहाँ नहीं है?
जीरा। नहीं नहीं, गेहूं वाला नहीं, जीरा, सौंफ, इसबगोल, तल, मस्टर्ड, हम्म इतना ही है।
अच्छा, ये अलग अलग दुकान है, सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं यहाँ पे।
हाँ,
ये सब यहाँ
और
और पूरा गंज का सीसीटीवी है, कितना चालीस है।
चल रहे हैं क्या क्या, तो वहाँ एक एक पाइप दिखाया जा रहा है सब चीज।
कहाँ पे?
वो ऑफिस में, वो ऑफिस में, वो मोटी ऑफिस है ना।
वहाँ ऑफिस है, ये ये मोटी ऑफिस है, वहाँ सारा चीज वहाँ दिख रहा है।
हाँ हाँ,
कहीं से भी तुम इतना एक दाना उड़ाओ वहाँ दिख रहा,
अच्छा,
तुम गेट में गाड़ी घुसेला और सामने गेट में कैमरा लगे बड़े बड़े।
तो भी वहाँ तुम्हारी गाड़ी यहाँ पे जो कर रही है ये भी सब चीज वहाँ दिख रहा पूरा। यहाँ कभी
हम साइकिल पे गेहूं दलाने चले हमको खाने के लिए, तो वहाँ गेट पे चेक करेगा क्या है कट्टे में गेहूं है, कई दुकान से ये दुकान से फिर जाने देगा। एक बोरे किलो केजी की चोरी नहीं होता यहाँ। और पूरा चालीस कैमरा बढ़िया वाला लगा हुआ है एपीएमसी का। हाँ, ये पूरा उसको
बहुत सारी दुकानें यहाँ, दुकानों पे नंबर लिखे हुए हैं,
चार सौ पीढ़ी है, चार सौ, चार सौ से चार सौ पचास तक।
चार सौ दुकानें। तो ये दुकानें कैसे मिलती हैं लोगों को?
हम्म, ये तो एपीएमसी ने बनाया ना, एपीएमसी की दुकान है, उसने खरीद के ले ली।
ऐसे बोलेंगे फलानी दुकान पे जाओ, कहीं जैसे बोला कि कहीं पे अम्बाराम चलम जाओ, अब बिना नंबर के हम कहाँ ढूंढे अम्बाराम चल, खाड़िया में है कि मेन लाइन में कि गोलाई में, किस जगह बैठी है?
हम्म हम्म तो ये जितना दिख रहा है इससे भी ज्यादा बड़ा है क्या?
हाँ अरे तो इसके पीछे
हाँ इसके पीछे भी है,
पीछे है उसको मेन लाइन बोलते हैं, इसको आप आया है उसको खाड़िया विभाग बोलते हैं।
जूना गंज है, नया गंज उधर है अभी।
वो तिल्ली पड़ी वो देखो सामने तिल्ली पड़ी,
और ये निःशुल्क है, एलईडी पंखा रहने के लिए सब किसी को भी।
अच्छा,
यहाँ पे कोई भी आकर बैठ के पंखा है,
हाँ, और पूरा गंज में मिनरल पानी का दस स्टैंड लगा हुआ है, दस से बारह स्टैंड मिनरल पानी का।
तो ये सब कौन करवाता है?
ये APMC office, agriculture products committee, market yard Unjha.
APMC. अच्छा, तो ये काफ़ी जो है, आप लोग तो बहुत बड़ा एरिया है यहाँ पे, तो बहुत ज़्यादा माल आता होगा।
हम्म, बहुत ज़्यादा माल आता है।
अपने भारत की सबसे बड़ी ऐसी मंडी है ये जीरे की।
अच्छा, जीरे की सबसे बड़ी मंडी, जीरे और सौंफ के।
हाँ, जीरे और सौंफ की। बाकी तो, तो सब तो आता ही आता थोड़ा थोड़ा।
अच्छा, तो ये सब गोल कहाँ से आता है?
ये सब राजस्थान से आता है।
यहीं से राजस्थान से।
अच्छा,
आ, आ, अपने तरफ जो तिल्ली बोलते हैं, ये तल इधर बोलते हैं
राजस्थान एमपी।
ये तल बोलते हैं इधर Gujarat में।
गुजराती में,
ये जो ज- अगर Amitesh थोड़ा कैमरा घुमा के दिखाएं तो उधर आगे जो बालू के ढेर जैसा दिख रहा है वो
तल है तल,
तिल्ली है, तिल्ली अपनी भाषा में तिल्ली बोलते हैं शुद्ध हिंदी में।
वो तिल है। ये अच्छा, शुद्ध हिंदी में तिल्ली बोलते हैं,
इधर इधर गुजराती में बोलते हैं तल।
इस गुजराती में तल बोलते हैं।
तल।
हाँ,
अच्छा, तो ये ऐसे रखा हुआ है खुले में सड़क पे,
तो क्या कुछ कोई कोई लेके थोड़ी नहीं जाएगा इसको, पेंटिंग में पड़ा है, कल सुबह बिकेगा
तो अभी वो पेंटिंग में पड़ा है, पेंटिंग में पड़ा
पेंटिंग में मतलब?
ये सुबह कल बिकेगा,
अच्छा, पेंडिंग में पड़ा है।
बिचा हुआ नहीं है, लेकिन आज माल आएगा तो उसका ढेर कर लिया, कल उसका ऑक्शन करवाएंगे, बेचा जाएगा
कल बेचा जाएगा।
ये कि, ये किसान ने दिया हुआ है।
कल।
किसान का, किसान को हो या सेठ का हो,
देखिए, तो इसका क्या रेट है?
इसका एक सौ दस, एक सौ बीस।
इसका बीस किलो का रेट है पच्चीस सौ से चौंतीस सौ तक,
पच्चीस सौ से चौ
पच्चीस सौ से चौंतीस सौ तक।
किलो का किलो का बताया मैं, किलो का भाव बताया।
हाँ मैं बीस किलो का बताऊँ, यहाँ पर बीस किलो के जी का ही भाव होता है।
पच्चीस सौ से हर चीज़ बीस किलो में बिकती है।
हाँ बीस किलो में बेचा है पच्चीस सौ से चौंतीस, ऊंचा में ऊंचा से ऊंचे भाव पड़ा हुआ है चौंतीस सौ रुपये, नीचा भाव है पच्चीस सौ।
बीस किलो में तोड़ी जाती है। साहब चालीस किलो का मन होता है।
तो कैसे पता करते हैं कौन क्वालिटी अच्छी है कौन खराब है?
क्वालिटी तो दिखा देता है ना, कोई करियाना क्वालिटी है, कोई पैकेट क्वालिटी है,
जो सफ़ेद वाला एकदम वाइट वाला है ये अच्छी क्वालिटी का है, और जो काला वाला है ये कम सस्ता है।
हाँ। अच्छा। हम्म।
वो तो जैसे जैसे लेने वाले आते हैं, बस ऐसे
ये सब मशीन से निकाला जाएगा।
ऐसे लेते चीज को जितना क्वालिटी चलता
हाथ किया और उसके बाद में ऐसे ऐसे करके देखा, उसके बाद में जैसे दुकान वाला जो मेन होता अराजगी करवाने, वो जैसे भाव बोलते जाएगा, जो ऊपर बढ़ के जाएगा, अगर उसमें पड़ेगा उसका तो लिख देगा उसका माल उसी को हो गया।
तो व्यापारी आते हैं बाहर से खरीदने?
नहीं नहीं, सब व्यापारी यहीं के हैं, सब व्यापारी उनके के हैं।
ना ना, यही यही सब होता है।
सब ये जो दुकान वाले हैं ये लोग बोली लगाते हैं।
हाँ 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 हाँ,
दुकान में
है, ये बोले लगाते हैं यहाँ पे,
ये लोग खरीदते हैं, ये लोग बेचते हैं,
तो अनाउंसमेंट बाकायदा अनाउंसमेंट होता है।
यहाँ पे हम्म
सब कुछ। माइक लगे ना, देखो
अच्छा, ये जो स्पीकर लगे हुए हैं
हाँ अलाउंस, अलाउंस पूरा गंज में स्पीकर लगा हुआ है। अलाउंस होता है नौ पंद्रह के हराजी चालू होती है, ऑक्शन चालू है नौ बजकर पंद्रह मिनट से,
और कितने बजे तक चलता है?
वो चलता होगा जितने तक चले इतने तक। बारह बारह बजे बंद होती है, साढ़े बारह बजे खाने के लिए।
अच्छा।
फिर कोई का ऑक्शन नहीं हुआ है तो दूसरी हराजी लगाते हैं।
अभी तो दो ही बार होती ना भैया अराजगी,
हाँ।
हम्म, अभी दो बार होती है क्योंकि माल ज़्यादा आता है इसलिए।
दो बार होती।
हराजी मतलब अनाउंसमेंट,
ऑक्शनल,
हाँ दो बार।
ऑप्शन, ऑप्शन।
ऑक्शनल बोलते हैं उसको, ऑक्शन।
पता ही नहीं चलेगा कहाँ से क्या हुआ, क्या कैसे नहीं हुआ।
तो ये बताइए, जैसे हर दुकान का अपना फिक्स होगा कि ये दुकान पे जीरा बिकेगा, ये
नहीं फिक्स कोई नहीं, माल आएगा तो बेच के देंगे।
जैसे यहाँ पे यहाँ से यहाँ से आराजी लगाई गई तो वहाँ बोला तो घूम के जाएगी वहाँ तक, इतना एक नंबर पे लगेगी ये।
हम्म
क्या चीज़ फिर से बताइए।
जैसे फर्स्ट नंबर पे हमारा राजी इसकी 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 लगी बोली, रोज का रोज बदलती रहती है।
हम्म।
आज यहाँ से लगी बोली तो कल वहाँ से लगेगी, ऐसे होता है।
अच्छा, तो किसान को सब पता चल जाता है।
हाँ अनाउंस करते हैं ना तब तो पता चलता है उनको।
अनाउंस करते हैं ना
तो इसबगोल की दुकान कहाँ पे है?
इस सब गोल तो ये आज तो संडे है सर, आज तो कोई ने ढेर लगवाया नहीं है।
शायद बगीचा में होगा शायद।
कहाँ पे बगीचा में होगा?
बगीचा में होगा,
किधर है बगीचा, क्या है?
बगीचे का मतलब इसमें साधन खड़े होते हैं, साधन खड़े होते हैं।
उसको बगीचा नाम कोई दे ही देता है ना, उसका बगीचा नाम ही दिया है, वो बगीचा नहीं है सिर्फ।
माल अभी कम आता है तो साधन खड़े हैं, साधन जब माल साधन ज़्यादा आने लगे तो साधन हटा दिया जाएगा यहाँ से।
अच्छा
ये पूरा नोटिस बोर्ड लगता है गंज में, पूरा गंज में। कल का आज नोटिस बोर्ड लगवा देगा कहाँ से ऑक्शनर चालू होएगी, देखो।
इतना साधन खड़ा
अच्छा,
हाँ सबका नोटिस बोर्ड लगा देगा पूरा गंज में, बारह गेट है टोटल।
ये घड़ी वड़ी भी यहाँ पे पूरा बनी हुई है।
हाँ खड़े भी है। ये ऑफिस है एपीएमसी का।
ये ये कांटीन है,
चलती है गाड़ी गाड़ी चलती है। जी वो चलती हुई।
हाँ
मंडी की कैंटीन है, मंडी कैंटीन है, इसमें कितना भी आदमी आया खाए आराम।
अच्छा
खाने के लिए किसी को भी चालीस रुपये में
चालीस रुपए, चालीस रुपए।
अच्छा अच्छा,
अनलिमिटेड खाना, रोटी सब्जी दाल चावल छाछ, मजदूर
मजदूर हो,
तो ये सब किस, अच्छा
हो, हम्म, मत कोई भी हो।
मजदूर हो या सेठ हो या मर्द हो या कोई भी है, चालीस रुपए में।
वो लगा वो
वो सब ढेर किस चीज़ के लगा हुआ है वो?
वो तो देखो वहाँ जाके तभी बंद है, अभी नहीं पता है किसी का तिल्ली का कि ये सब यहीं के हैं।
तो ये सारे ट्रक कहाँ से आए हुए हैं?
मैं मैनेजरों के।
हाँ
तो व्यापारी जो है किसानों से ले लेते हैं, फिर इन्हीं ट्रक के ज़रिए बाहर बेचते हैं सामान,
हाँ।
हाँ हाँ हाँ, ये सब तो
ऐसा है?
ये फैक्ट्री जाता है यहाँ से माल सीधा भेजते हैं।
ना ना ना, आप जैसे यहीं के रहने वाले, एक्चुअली आपके पास दस साधन है तो अपना साधन कहाँ रखोगे?
हाँ हाँ
यहीं तो रखोगे।
हाँ।
काम करवाना, दुकान में माल ले जाना, फैक्ट्री से लाना, तो ऐसे ही है साधन।
अच्छा, फैक्ट्री जाता होगा यहाँ से प्रोसेस होने के लिए।
हाँ ऐसे है,
माल एकदम।
ऐसे है।
अच्छा, तो ये सारा जो है अभी ये तो बहुत बड़ी मंडी खत्म ही नहीं हो रही है।
हम्म।
नहीं नहीं, टोटल चार सौ
अरे अभी अभी और दिखाएंगे, इससे बड़ी अभी पीछे है,
दूसरी मंडी पीछे रह गई।
पचास पेटी है।
अभी तो एक मंडी।
तो इसे खुले में रखा हुआ था सामान, तो बारिश वारिश होती है तो?
हाँ, अभी तो बारिश का टाइम नहीं है, बारिश होती है।
बारिश में किसान वालों की जवाबदारी ना, टाटपत्री मरवाएंगे।
अच्छा,
ऐसा थोड़ी कि किसान अपने घर पे तो टाटपत्री नहीं मरवाएगा। फिर जैसे हम लोग मजदूर हैं, उनके दुकान पे काम करते हैं, हमको बुलाएंगे फोन करके कि आप आइए।
तो तल है यार, ये तल है, तिल्ली तिल्ली।
ये क्या रखा हुआ है? तिल है।
तल है सब। हम्म।
ये सब बोरे में पैक हो गया यहाँ पे।
हाँ,
ये सब किसानों का पड़ा माल अभी।
किसान का आया है, जब एक्शन कराएगा किसान तो इसका ढेर करेंगे, फिर किसान खड़ा होगा, उसके भाव का आएगा तो बिकेगा।
तो ये भी, इसमें भी तिल है।
हाँ ये भी तिल है, इसमें भी तिल है।
ये सब गोल होगा चालू मार्च में ज्यादा। अभी तो होगा लेकिन छोटा ढेर होगा।
अरे उधर विमल नाथ की तरफ
आपको बहुत ये सब गोल देखना है, भूसी वाला तुम बोलते हो, ये पूरा पूरा भरा हुआ होता है पीछे।
नहीं वैसे हमको जहाँ पे भी थोड़ा बहुत दिखाइए कैसे होता है।
इधर चलिए उस साइड
भाई इधर चलिए, कहीं ना कहीं मिलेगा नहीं जरूर, कहीं ना कहीं मिलेगा तुमको ये सब कुछ देखने के लिए। हाँ मिलेगा, मिलेगा मेन लाइन में। हाँ तुमको दिखाते हैं, देखो ऐसे मजदूर ढोते हैं, ऐसे चढ़ते हैं, ये लोडिंग करके ये सफाई के लिए जा रहा माल।
ऐसे करते
ये सफाई हो गया इस माल का?
नहीं अभी सफाई होगा, अब जा रहा सफाई।
हाँ इसका सब फैक्ट्री जा रहा है, ये कच्चा माल है।
अच्छा, ये कच्चा माल है।
हमने बोला ना,
ये कच्चा माल बोलते हैं उसको। यहाँ से फैक्ट्री जाएगा, वहाँ तैयार होगा, पैकिंग होगा, पैकिंग को कंटेनर भरेंगे पूरा, फिर सप्लाई करेंगे बाहर।
हाँ, अच्छा,
हम्म
काफी सुव्यवस्थित ढंग से सारा काम होता है।
हम्म ये भूसा है। हाँ, ये सब गोल
ये सब गोल है।
इसका दवाई में यूज करते हैं ना,
इसी की दवा बनती है, अपनी सब दवा इसी से बनती है, जितनी दवा बनती है सब इसी से बनती है।
अच्छा, हम तो जो देखें वो सफेद सफेद सा होता है।
इसकी भूसी, इसकी भूसी, इसको निकोला जाता है, इसकी भूसी निकलती है,
मशीन में चढ़ेगा जब क्लिनिक होगा तब उसकी भूसी।
भूसी निकलेगी।
सफेद भूसी बन
अच्छा, छीला जाता है इसको।
हाँ
तो ये किसका माल?
फैक्ट्री में तैयार होता है तो चार हजार बैतालीस सौ में बन जाता है।
अभी किसानों का है,
हाँ
तो
अभी तो उसका भाव नीचा है, क्योंकि
किलो
अभी तो ऐसा है।
कच्चा माल है।
अभी कच्चा माल,
ये कच्चा माल बोलते हैं उसको। वो फैक्ट्री में जाएगा तो उसका रेट बढ़ जाएगा ना, फैक्ट्री में सफाई होगा, सब क्लीनिंग होगा, फिर उसमें से तो ज़्यादा निकल जाएगा ये बोलते लाल वाला, और वो सफ़ेद ही बचेगा भूसी।
माल अच्छा सा माल बचेगा केवल।
वो दवाई दवाई में यूज करते हैं वो भूसी, उसका ज़्यादा होगा ना रेट।
और
अभी तो कच्चा माल का रेट बताया मैंने आपको, तीन हज़ार एक सौ पचास से पैंतीस सौ तक जैसा माल।
हाँ, कितना? पैंतीस सौ रुपये का बीस किलो।
हम्म बीस किलो।
ठीक है।
और ये मशीन में जाएगा, क्लीनिंग होगा तो उसका रेट बढ़ जाएगा ना, वो तो मेरे को पता नहीं है, मैं तो कच्चा वाला हूँ व्यापार।
अच्छा, तो इसका भूसी निकल जाएगा और ये बीज का क्या होता है फिर?
बीज का तो वो कल ही बोलते हैं, वो भैंस वो गाय वो उसमें यूज कर देते हैं।
जैसे अपने पशुहार बोलते
पशु आहार, पशु आहार में
क्या बता रहे हैं आप?
पशुहार नहीं अपने इधर बोलते हैं, बोरी में आता है पचास के जी का, साठ के, तो वो उसमें सब मिला उला के खिलाते हैं, चला जाता है।
हाँ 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 हाँ। तो प-, तो ये कहाँ पे ज़्यादा इसकी बुआई होती है इसकी, इसकी?
राजस्थान में, राजस्थान में
सबसे ज़्यादा राजस्थान है, फिर Gujarat है।
Gujarat में कहाँ होता है?
Gujarat में होता है, थराद में होता है, थराद सुना होगा, थराद, धानेरा,
हाँ हाँ ये था
ये बनासकांठा में है।
डीसा, बनासकांठा, हाँ, मेरा वतन बनासकांठा है, बनासकांठा में भी होता है और ज़्यादा से ज़्यादा राजस्थान में होता है।
राजस्थान में पैदा होता है,
अच्छा, तो ये प-, इसबगोल का उपयोग आप लोग जानते हैं कई द-, दवाइयों में होता है।
हम्म।
सफ़ेद की इसकी भूसी निकलती है और ये इसकी इसबगोल की गोली होती है, पाचन के लिए बहुत बताया जाता है कि इसबगोल का।
हाँ बढ़िया होता है। सब ये सब गुल का भूसी बढ़िया से बढ़िया होता है पाचन के लिए और बढ़िया है, उसको खाने से शक्ति होगी और अच्छा है स्वास्थ्य के, स्वास्थ्य के लिए।
अच्छा, तो अभी तो ये खाया नहीं जाएगा ना, पहले इसका प्रोसेस होगा ना ये तो।
हाँ ये सब गुल। हम्म इसका तो प्रोसेस ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा प्रोसेस, महंगा भी आता है ना।
अच्छा, इसका प्रोसेस ज़्यादा होगा, इसलिए ये बहुत महंगा भी आता है।
ये तो मैंने कच्चे का भाव बताया और तैयार होके अलग भाव पड़ता है ना उसका पैकिंग।
तो जो किसान इन सब की खेती करते हैं उनको वो थोड़ा अच्छी अच्छी, अ, उनको पैसे मिलते होंगे।
हाँ पैसा तो अच्छा ही मिलता है ना, इस सब गुल में बढ़िया पैसा मिलता है, लेकिन उसमें बारिश लग गई तो किसान नुकसान में।
अच्छा, हाँ,
बेकार हो जाएगा ये।
बारिश लग गई उस पे, उसको बारिश लग गई माल को तो किसान नुकसान।
इसका पानी पड़ जाए तो एकदम समझो बेकार।
हमने तो देखा नहीं इसका खेत कैसा होता है, क्या होता है?
खेत मैंने भी देखा है, लेकिन मैं तो चीरा का खेत करता हूँ, मेरे यहाँ ज़्यादा नहीं, ज़्यादा राजस्थान में है, लेकिन उस पर बारिश लग गई तो फिर किसान नुकसान में जाएगा।
हाँ, हाँ,
हाँ
बहुत नुकसान हो जाता है, बहुत ज़्यादा नुकसान।
तो ये अच्छा
जीरे में चार पानी छोड़ते हैं हम, पहला पानी छोड़ते हैं, फिर उसके दस दिन बाद पानी छोड़ते हैं, दो पानी हुआ, फिर तीसरा पानी एक महीने के बाद छोड़ते हैं, और चौथा पानी ज़रूरत होगी, माल का विकास नहीं हुआ तो डालते हैं, लेकिन डालते नहीं है।
अच्छा,
चौथा चार पानी में चीरा तैयार होता है। उसकी दवाइयाँ बहुत महंगी है चीरे की, अब से ऐसी लीटर की बोतल आती है बारह सौ रुपये की।
बारह सौ
हाँ ऐसी तीन चार विकास के लिए डालनी पड़ती है, डीएपी यूरिया सब खातर, इंडोफिलम पिस्ताली सब डालते दवाई।
ये जीरा की खेती में।
हाँ चीरा के खेत में
तो ये बड़ी सी मंडी है ऊंझा की। तो आप लोग अब थोड़ा सा अपने अपने बारे में भी बता दीजिए कि आप लोग जो है यहाँ रहते हैं तो घर कब जाना होता है आप लोगों का, जिसे आप लोग जो यूपी बिहार से हैं?
हम हम की मर्जी होती है।
महीना, दो महीना, चार महीना, जब आपकी मर्जी हो जा सकते हो।
और गवर्नमेंट गवर्नमेंट छुट्टी होगी तो पूरा मार्केट में ही छुट्टी होगी। हाँ क्योंकि पचास परसेंट या
आपका घर कहाँ बताए थे आप?
यूपी फतेहपुर जिला खागा।
यूपी में कहाँ? अच्छा, तो यहाँ से जो पैसा कमाते उसे हो ही जाता,
यूपी फतेहपुर।
अरे साहब अब तो खेती बाड़ी है ना, थोड़ी बाड़ी तो कुछ तो पूर होता ही है। खाने के लिए गेहूं चावल खेत में हो गया, कपड़े लत्ते के लिए यहाँ से हो गया, शादी ब्याह करना है, घर बनवाना है। हाँ हाँ, तो ये तो
मतलब अच्छा काम है यहाँ,
बढ़िया बढ़िया।
पसंद की बात है, जो जिसको जहाँ पसंद आ गया।
मेहनत का काम है, लेकिन
मेहनत का काम है,
मेहनत तो बहुत है।
है मेहनत बहुत है।
मेहनत तो बहुत है।
इसका काम पे पगार होता है, हमारा फिक्स पगार होता है।
आपका क्या पगार फिक्स है?
मेरा साल का है दो लाख रुपया पगार, साल का फिक्स होता है, महीने का फिक्स नहीं होता है।
साल में एक बार मिलता है।
नहीं नहीं, जरूरत दीपावली पे पूरा हिसाब होगा, लेकिन जरूरत पड़ी तो सेठ दे देता है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है।
जरूरत नहीं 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 सही बोला। हाँ। नहीं नहीं सही भैया सही कह रहा।
हम्म, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि पूरे साल के बाद ही पूरा पगार देगा। अभी मेरे को पचास हजार की जरूरत पड़ेगी, दे देगा मेरे को पचास हजार, ऐसा कोई फिक्स नहीं। लेकिन सैलरी पूरा साल का ही हमारा फी नक्की होता है। जब खाना मेरे ऊपर है, रहना मालिक ऊपर है।
और रहना खाना
कोई कोई दुकान का अलग अलग है
आप लोगों का?
हमारा अलग अलग है,
सिस्टम अलग,
आप लोग का खुद
खुद का। हाँ,
हमको तो खुद का लेना पड़ता है रूम, रूम खुद का लेना पड़ता है।
कोई
जैसे दिन के औसत आप लोग कितना कमा लेते
वो तो काम के ऊपर है।
दिन का औसत आज की डेट पर अगर देखा जाए तो तो काम के हिसाब में जैसे काम चलेगा, इस समय काम डाउन चल रहा है,
जनरल भी है ना,
हैं? अच्छा काम चला तो कितना?
बस अच्छा काम चला है। होली के बाद में जितनी आपके पास क्षमता उतना कमा लो,
जितनी ताकत हो।
जितनी ताकत हो रात दिन चलो उतना कमाओगे। इस समय प्रेजेंट
हजार रुपए, दो हजार रुपए
होली के बाद में तो बता तो रहे हैं आपसे कि क्या क्या जितनी आपकी क्षमता हो।
लेकिन आप दो हजार तो कमाते हो,
हजार नौ सौ दो हजार तक रात दिन आदमी काम करे
दो हज़ार रुपये कमाते हैं
एक दिन का।
जाए।
एक दिन का।
लेकिन
अरे रात में भी हो जाए, दिन में तो जाए।
लेकिन उसका काम बहुत खतरनाक है, बहुत मेहनत, परसेवा पड़ता है तब काम होता है उसका।
बहुत मेहनत का काम है, ट्रक से उतारना।
पाटिया चढ़ना पड़ता है ना पट्टे पर,
पाटिए पे पूरा थड़ी की वजह इतना हाइट होता है, तेरह बोरी चौदह बोरी पंद्रह का हाइट भी करते हैं। बहुत परसेवा का काम है, मजदूरी बहुत है उसकी, ये मजदूर लोगों की मजदूरी बहुत है,
पसीना तो सूखता ही नहीं।
हम्म तो सही भैया सही कह रहे हैं,
मजदूर की मजदूरी बहुत है, मेहनत का पैसा है उसका, पूरी मेहनत का पैसा।
जो यहाँ से कच्चा माल
हाँ
एक रुपये मारा नहीं जाता।
अच्छा,
एक घंटा काम करेंगे, एक घंटे का पैसा मिलेगा हमको।
तुम एक बोरी डालोगे तो उसका भी पैसा मिल जाएगा।
उसका भी पैसा मिलेगा।
हम इधर से बोरी उधर करेंगे, उसका पैसा लेंगे हम।
पैसा, पैसे के बिना कोई काम नहीं करने का।
पैसा, पैसा तो देना ही पड़ेगा सेठ को, नहीं देगा तो एपीएमसी लाएगी हमको
और किसी को कंप्लेन करनी है, किसी को तकलीफ है तो एपीएमसी में कंप्लेन कर देगा, समाधान हो जाएगा तुरंत। कोई दिक्कत, कोई कोई को बीक नहीं है। ये यूपी एमपी का है, मैं तो यहाँ का हूँ,
पैसे में।
किसानों का भी आप बता रहे हैं कि उनके साथ भी कोई भेदभाव नहीं है।
ना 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 कोई नहीं।
कोई भेदभाव नहीं। किसान भी उसमें कंप्लेन करेगा तो उसकी भी कंप्लेन सुनेगी एपीएमसी। हाँ, ये गवर्नमेंट जैसा है।
ये भी यहाँ यहाँ है इस मंडी के अंदर आप खड़े हम खड़े, जो भी बातचीत क्या सब चीज़ को वहाँ देखा सुना जा रहा है। यहाँ से कोई ऐसा ये नहीं कि यहाँ दस की नोट उठाओ, अगर क्या कहते तो वहाँ भी पूरा पता चल जाएगा कि फला ने उठाए, वहाँ तस्वीर आ जाएगी।
एमएसपी, इन फसलों का एमएसपी होता है,
क्या एमएसपी मतलब?
जो मैक्सिमम रिटेल जो सरकार तय करती है MSP price, maximum sale price जो होता है वो इन फसलों में होता है, जीरा में, तो, तो उस हिसाब से यहाँ खरीदारी होती है।
हम्म, हाँ, वो क्या बोलता है एनसीडीएक्स का भाव, एनसीडीएक्स के वायदे पे लो लेते पक्का वाला माल।
अच्छा,
हम्म, वो हिसाब से होती है, वो तुम्हारी बात सही है, एनसीडीएक्स के रोज का रोज भाव अलग।
यहाँ तो रोज का रोज भाव तय होता है। जैसे आज दस रुपये है तो कल कहाँ पाँच रुपये हो जाए,
ये तो शेयर बाजार से चल रही है मार्केट।
शेयर बाजार से तय होता है।
शेयर बाजार से मार्केट चल रही है। शेयर बाजार से जब अपना मुंडेरा मंडी चल रही है वो भी यहाँ चल रही है।
ठीक बात। तो जैसे अभी हम लोग यहाँ पे थे, ऊंझा में हैं, और आप देख रहे थे कि कैसे मजदूरों से जो यहाँ काम करने वाले लोग हैं वो बता रहे थे किस तरीके के मंडी, एक समृद्ध मंडी कल्चर जो है ये हमको ऊंझा में आके समझ में आता है कि यहाँ किसान परेशान नहीं होते हैं, किसान को इधर उधर छटपटाना नहीं पड़ता है, किसान अपना माल लाते हैं और यहाँ पे जो व्यापारी एपीएमसी मंडी में जो तय किए गए हैं वो, आ, वो तय भाव पे रोज़ के जो भाव होते हैं उस भाव पे ख़रीदारी करते हैं और फिर यहाँ से माल प्रोसेसिंग के लिए जाता है। जीरा, तिल, ये सब गोल जैसे जो जो आपने देखा, और भी यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आती हैं, सौंफ, सौंफ है, मस्टर्ड, सरसों, सरसों, तो ये सारी चीज़ें आती है।
हाँ हाँ।
तो हमारी कोशिश ये है कि हम सिर्फ जो है चुनाव में घूमते हुए सिर्फ चुनाव की बातें या फिर चुनाव ही ना दिखाएं, अपनी नज़रों से आपको Gujarat भी दिखाएं, Gujarat में किस तरीके से काम होता है। तो अभी आपने ये वीडियो देखा, हम कोशिश, हम कोशिश क्या हम ज़रूर जाएंगे इन, इन फसलों के किस, किसानों के पास, उनसे पूछेंगे कि कैसे उनकी खेती होती है, क्या समस्याएं होती हैं उनको, या क्या लाभ मिल रहा है। तो आपने ये पूरा वीडियो देखा Lallantop का। आपने यूपी यूपी से ज़्यादातर मजदूर आए हैं यहाँ पे, ये बनासकांठा से भाई हैं, इन्होंने पूरा प्रोसेस समझाया। आपने, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप देख करके हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। Lallantop का ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मैं हूँ Abhinav Pandey, मेरे साथ कैमरे के पीछे Amitesh.